ओम शांति। आज 2 अगस्त 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा बच्चों से बहुत मीठी मीठी रूहान कर रहे हैं और पढ़ाई का महत्व समझा रहे हैं। ये जो ईश्वरीय पढ़ाई है, इसका सिमरण करते रहना है। जब आप इन बातों का सिमरण करते रहेंगे तो मन में जो भी संशय हैं वो समाप्त हो जाएंगे, कभी भी मूंझेंगे नहीं। ये खुशी रहे, स्वयं निराकार भगवान मुझे पढ़ाते हैं। बाबा ने कहा बाबा कोई तकलीफ नहीं देते हैं, बाबा सिर्फ कहते हैं अपने आप को चेक करो कि पतियों के पति सर्वशक्तिवान बाबा को मैंने कितना याद किया। याद की मेहनत करो, कोई भी मित्र संबंधी याद ना आए। यहाँ तक कि जो चित्र रखते हैं वो भी इसीलिए कि याद बनी रहे। गीत बजते हैं इसीलिए कि हम याद में खोए रहें। अपने आप से पूछते रहना है, क्या मैं श्वासोश्वास बाबा को याद करता हूँ? साथ साथ बाबा ने गरीब बच्चों को याद किया। गरीब बच्चे बहुत ऊंचा पद पा लेते हैं। गरीबों की पाई पाई से स्वर्ग बनता है, वो माला के मणके बन जाते हैं। बाबा कहते मीठे बच्चे, इस समय मुझे याद करो तो स्वर्ग में तुम्हारा बहुत ऊंचा पद होगा। अब हमारी चढ़ती कला है, पहले उतरती कला थी, अब चढ़ती कला है। जिन्हें पक्का निश्चय है वो कभी मूंझेंगे नहीं, वो पढ़ाई अच्छी रीति पढ़ेंगे। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल, बाबा के शब्दों में बाबा कहते मीठे बच्चे, पढ़ाई का सिमरण करते रहो तो कभी किसी बात में मूंझेंगे नहीं। सदा नशा रहे, हमें पढ़ाने वाला स्वयं निराकार भगवान है। नशा रहे, हमें पढ़ाने वाला स्वयं निराकार भगवान है। क्वेश्चन इन ज्ञान रत्नों का अविनाशी नशा किन बच्चों को रह सकता है? जो गरीब बच्चे हैं, गरीब बच्चे ही बाप द्वारा पद्मा पदम पति बनते हैं, वो माला में पिरो सकते हैं। साहूकारों को तो अपने विनाशी धन का नशा रहता है। बाबा को इस समय करोड़पति बच्चे नहीं चाहिए, गरीब बच्चों की पाई पाई से स्वर्ग की स्थापना होती है, क्योंकि गरीबों को ही साहूकार बनाना है। गीता इस पाप की दुनिया से कहीं तो और ले चल। ओम शांति। मीठे मीठे बाप दादा के बच्चे जानते हैं हम अभी ऐसी जगह में चल रहे हैं जहाँ दुख का नाम निशान नहीं।
जिसका नाम है सुख धाम। हम उस सुख धाम व स्वर्ग के मालिक थे। सुख धाम तो सतयुगी था, देवी देवताओं का राज्य था। अभी जो तुम ब्राह्मण बने हो, तुम हो ब्रह्मा मुख वंशावली। तुम लिखते भी हो शिव बाबा केयर ऑफ ब्रह्मा कुमारीस। ये भी तुम अब जानते हो, बरोबर हमारी चढ़ती कला है। चढ़ती कला और उतरती कला को तुम बच्चों ने अच्छी रीति समझा है। तुम ये भी समझते हो, भारत जब चढ़ती कला में था तो उनको देवी देवता कहते थे। अभी उतरती कला में है, इसलिए उन्हें देवी देवता नहीं कह सकते। अभी अपने को मनुष्य समझते हैं। मंदिरों में जाकर देवताओं के आगे माथा टेकते हैं, समझते हैं ये होकर गए, परंतु कब देवी देवताएं होकर गए, लेकिन कब होकर गए ये नहीं जानते। तुम किसी को भी समझा सकते हो, क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले भारत स्वर्ग था। अब तुम समझ गए हो कि चक्र को अब फिरना ही है, पति दुनिया को पावन बनना ही है। अब तुम बच्चों की बुद्धि में है, हम बाप द्वारा मनुष्य से देवता बन रहे हैं। तुम्हारी बुद्धि में है, हम बाप द्वारा मनुष्य से देवता बन रहे हैं। बाप पढ़ाते हैं, ये नशा चढ़ना चाहिए। गाया हुआ है भगवान उवाच, मैं तुम्हें राजयोग सिखाता हूँ। सिर्फ ये भूल कर दी जो बाप के बदले बच्चे का नाम डाल दिया। इस भूल को भी तुम बच्चे ही समझते हो और कोई समझते नहीं। अब तुम बच्चों की बुद्धि में आया, हम फिर से शांति धाम से सुख धाम जाने के लिए पावन बन रहे हैं। गाते हैं पतित पावन आओ। पतित पावन तो गॉड फादर ही ठहरा, श्री कृष्ण को तो नहीं कह सकते। ये बुद्धि में सिमरन करते रहना है। स्कूल में बच्चों की बुद्धि में पढ़ाई का सिमरन चलता है। तुम भी अगर सिमरन करते रहेंगे तो कभी मूंझेंगे नहीं। अच्छी तरह से सिमरन करना है ताकि कभी भी हम उलझे ना। जानते हैं अब हमारी चढ़ती कला है। सेकंड में जीवन मुक्ति गाई हुई है। बच्चा पैदा हुआ, वर्षे का हकदार बना, परंतु वह कोई जीवन मुक्ति का वर्षा नहीं। यहाँ तुम्हें जीवन मुक्ति का राजभाग मिलता है। बाप से मिलना भी जरूर है। जानते हो बेहद बाप से भारत को बेहद का वर्षा मिला था, फिर मिलना है। तुम श्रीमत पर चलकर वर्षा पा रहे हो। भक्ति मार्ग में किसी न किसी को याद ही करते रहते हैं। चित्र भी सबके मौजूद हैं, पूजे जाते हैं। ये भी राज बाबा ने समझाया। इन बातों में कोई, कोटों में कोई अच्छी रीति समझेंगे, निश्चय करेंगे, फिर कोई संशय भी उठाएंगे। इन बातों को कोटों में से कोई समझेंगे, संशय में भी आने वाले होंगे, कोई को संशय न आए इसलिए पहले संबंध की बात समझानी है। गीता में भी है, अर्जुन को भगवान ने बैठ समझाया। अब घोड़े गाड़ी में बैठ राजयोग सिखाएं, ये तो हो नहीं सकता। ऐसे थोड़ी बैठ राजयोग सिखाएंगे, ये तो झूठ हो गया। दिखाते हैं विष्णु की नाभि से ब्रह्मा निकला, फिर ब्रह्मा के हाथ में शास्त्र दे दिए। सूक्ष्म वतन में हो ना सके तो यहाँ ही सार समझाएंगे ना। ऐसे से चित्रों पर तुम समझा सकते हो, प्रदर्शनी में चित्र काम में आएंगे जरूर। सूक्ष्म वतन की तो बात ही नहीं। ब्रह्मा मुख द्वारा किसको समझावें? वहाँ तो है ही ब्रह्मा विष्णु शंकर, तो शास्त्रों का सार किसको समझाएं? तुम जानते हो सब भक्ति मार्ग के कर्म कांड हैं। सतयुग त्रेता में भक्ति मार्ग तो हो नहीं सकता, वहाँ है ही देवताओं की राजधानी। भक्ति कहाँ से आ सकती? ये भक्ति तो बाद में होती। तुम बच्चे जानते हो निश्चय बुद्धि ही विजयी होते हैं। बाप में निश्चय रखेंगे तो जरूर बादशाही मिलेगी। बाबा बैठ समझाते, मैं स्वर्ग की स्थापना करने वाला, पतितों को पावन बनाने वाला हूँ। मैं स्वर्ग की स्थापना करने वाला, पतितों को पावन बनाने वाला हूँ। शिव को कभी गोरा सांवरा नहीं कहेंगे, श्री कृष्ण को श्याम सुंदर कहते हैं। ये भी बच्चे समझते, शिव तो चक्र में आता नहीं, उनको गोरा व सांवरा दिखा ना सके। बाबा समझाते, तुम बच्चों की अब चढ़ती कला है, सांवरे से गोरा बनना है। भारत गोरा था, अब काला क्यों बन गया? काम चिता पर बैठने से। ये भी गायन है, सागर के बच्चों को काम ने जलाए भस्म कर दिया। अब बाबा तुम्हें ज्ञान चिता पर बिठाते, तुम्हारे ऊपर ज्ञान वर्षा होती है। ज्ञान सागर ज्ञान वर्षा बरसाते हैं। ये भी समझते हो ये एक ही सत्य का संग है। परम पिता परमात्मा जो स्वर्ग की स्थापना करने वाला है, उनको अमरनाथ भी कहते हैं। तो जरूर यहाँ बच्चों को अमर कथा सुनाएंगे। पहाड़ पर सिर्फ एक पार्वती को बैठ सुनाएंगे क्या? उनको तो सारी पति दुनिया को पावन बनाना है, एक की तो बात नहीं। तुम जानते हो हम ही पावन दुनिया के मालिक थे, फिर हम ही बनेंगे। हम ही थे, हम ही बनेंगे। झाड़ के ऊपर भी समझाया, पिछाड़ी में छोटी छोटी टालियां निकलती, ये सब छोटे छोटे मठ पंथ। पहले पहले बहुत खूबसूरत पत्ते निकलते, जब झाड़ की जड़जड़ित भूत अवस्था होती, फिर नए पत्ते भी नहीं निकलेंगे और ना फल निकलेंगे। हर एक बात बाप बच्चों को अच्छी रीति समझाते हैं। लड़ाई भी तुम्हारी माया के साथ है। इतना ऊंच पद है तो जरूर कुछ मेहनत करेंगे ना। पढ़ना भी है, पढ़ाना भी है, पवित्र बनना है। आधा कल्प रावण राज्य चला, अब राम राज्य होना है। कहते राम राज्य हो, परंतु ये किसी को पता नहीं कब और कैसे होगा।
वो राम राज्य कब होगा, कैसे होगा, किसी को पता नहीं। शास्त्रों में बातें हैं नहीं। दिखाते पांडव पहाड़ों पर गल मरे। अच्छा फिर क्या हुआ? प्रलय तो होती नहीं। एक तरफ दिखाते बाप राजयोग सिखाते, कहते तुम भविष्य में राजाओं का राजा बनेंगे, फिर दिखाते पांडव खत्म हो गए। ये कैसे हो सकता? नई दुनिया की स्थापना कैसे होगी? श्री कृष्ण कहाँ से आए? जरूर ब्राह्मण चाहिए। तुम जानते हो हम नई दुनिया में जाने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। यहाँ ज्ञान सागर के पास रिफ्रेश होने आते हैं, वहाँ ज्ञान गंगाओं द्वारा सुनते हो। यहाँ पर मधुबन में आते हो, ज्ञान सागर से सम्मुख सुनते हो, सेंटर पर ज्ञान गंगाओं से सुनते हो। अमरनाथ पर एक तालाब दिखाते हैं जो मानसरोवर है, कहते उसमें स्नान करने से परिजादा बन जाते हैं। वास्तव में ये है ज्ञान मानसरोवर। ज्ञान सागर बैठ ज्ञान स्नान कराते हैं, जिससे तुम बहिश्त की परियां बन जाते हो। परियां नाम सुनकर ऐसे पंख वाले मनुष्य बना दिए। वास्तव में पंख की बात नहीं, आत्मा के उड़ने के पंख अब टूट गए। शास्त्रों में क्या-क्या बातें लिख दी, ये भी बहुत बड़ा शास्त्र पढ़ा हुआ है। इनको भी बाप कहते तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, मैं तुम्हारे बहुत जन्मों के अंत के जन्म में प्रवेश करता हूँ। श्री कृष्ण तो है सतयुग का पहला जन्म, स्वयंवर के बाद फिर लक्ष्मी नारायण बन जाते। तो जो श्री नारायण था वो बहुत जन्मों के अंत में अब साधारण है, फिर ज़रूर उनके ही तन में आना पड़े। कई कहते हैं भगवान पति दुनिया में कैसे आएंगे, न समझने के कारण श्री कृष्ण का नाम डाल दिया जो सबसे पावन है। परंतु श्री कृष्ण को सब भगवान मानेंगे नहीं, भगवान तो निराकार है, उनका नाम शिव मशहूर है। प्रजापिता ब्रह्मा यहाँ है, सूक्ष्म वतन में ब्रह्मा विष्णु शंकर हैं। ये भी अच्छी रीति समझाना चाहिए, धारणा बहुत अच्छी चाहिए। आपस में एक दो को ये याद दिलाना चाहिए, बाबा को याद करते रहो। एक दूसरे को क्या दिलाना, बाबा को याद करते रहो। चौरासी के चक्र को याद करते रहो। अब घर जाते हैं, ये पुरानी दुनिया, पुराना वस्त्र सब त्याग करना है। अब हम नई दुनिया के लिए तैयार हो रहे हैं। पुरानी दुनिया का नशा नहीं रहता, यह अविनाशी ज्ञान रत्नों का नशा, वो नशा टूटना मुश्किल होता है। गरीबों को नशा टूट जाता। बाबा कहते मैं गरीब निवास हूँ, आते भी गरीब हैं। आजकल तो करोड़पति को ही पैसे वाला कहा जाता, लखपति को पैसे वाला नहीं कहेंगे, वह तो ये ज्ञान उठा नहीं सकेंगे। बाबा कहते हैं हमें करोड़ अरब तो चाहिए ही नहीं, क्या करेंगे, हमें तो गरीबों के पैसे पैसे से स्वराज्य की स्थापना करनी है। मैं पक्का व्यापारी हूँ, ऐसे थोड़ा ही फालतू लेंगे जो फिर देना पड़े। तुम्हारा मट्टा सट्टा है, इसलिए भोलानाथ कहा जाता। गरीब से गरीब ही माला में पिरोए जाते। सारा मदार पुरुषार्थ पर है, इसमें पैसे की बात नहीं, पढ़ाई की बात में गरीब अच्छा ध्यान देंगे। पढ़ाई तो एक है ना, गरीब अच्छा पढ़ेंगे, क्योंकि साहूकारों को तो पैसे का नशा रहता। तुम बच्चे जानते हो हम स्वर्ग के मालिक थे, अब कंगाल हैं। अब बाप आया है, चौरासी का चक्र जरूर लगाना है, पुनर्जन्म भी सिद्ध करेंगे। तुम सिक्के लदे बच्चे ही चौरासी के चक्र में आते हो, तुम सिक्के लदे बच्चे ही चौरासी के चक्र में आते हो, ये भी तुम जानते हो और किसी को पता नहीं। जानते हो चक्र पूरा होता है, घर वापस जाना है, पढ़ाई को दोहराना है। चित्र रखा होगा तो देखकर चक्र याद आएगा। अटेंशन देंगे, इस पढ़ाई को बार बार रिवाइज करना है। जैसे सुनने की शक्ति, ऐसे ही दोहराने की भी शक्ति है। रिवीजन भी ज़रूर करनी है। चित्र रखा होगा तो देखकर चक्र याद आएगा। गीत भी कोई कोई बहुत अच्छे हैं, सुनने से नशा चढ़ता है। तुम अब शिव बाबा के बने हो, वर्षा तुम्हें निराकार से मिल रहा है साकार द्वारा। निराकार कैसे जब तक साकार में ना आए तो कहते मैं इनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ। प्रजापिता भी यहाँ चाहिए। ब्रह्मा का नाम मशहूर है, ब्रह्मा मुख वंशावली। बच्चों को बाजोली भी समझाई, हम अभी ब्राह्मण हैं फिर देवता बनेंगे। चोटी देखने में आती, ऊपर में है शिव बाबा स्टार, कितना सूक्ष्म है, इतना बड़ा लिंग नहीं, ये तो पूजा के लिए बनाया गया। रुद्र यज्ञ रचते हैं तो एक बड़ा शिवलिंग और छोटे छोटे सालिग्राम बनाते। साहूकार लोग बहुत बनाते। ये सब भक्ति मार्ग में शुरू होता द्वापर से। पहले होती है सोलह कलाएं, फिर चौदह कलाएं, कलाएं कम होते होते अभी कोई कला नहीं रही। ये बाप बैठ समझाते, बाप और कोई तकलीफ नहीं देते। नोट करते जाओ, पतियों के पति को कितना टाइम याद किया। अब वे बेचारी सगाई चाहिए ना, मित्र संबंधी आदि सब भूल जाएं। एक से ही प्रीत रखनी है। इस विषय सागर से क्षीर सागर में जाना है। आत्माओं की बैठक तो ब्रह्म महातत्व में है। क्षीर सागर में विष्णु को दिखाते हैं। विष्णु और ब्रह्मा, ब्रह्मा द्वारा तुम्हें समझाते, तुम फिर विष्णुपुरी क्षीर सागर में चले जाते हो। अब बाबा कहते माम एकम याद करो और कोई तकलीफ नहीं देते, सिर्फ एक बाबा को याद करो। करेंगे पाँच सेकंड, उस महाज्योति पर एकाग्र हो जाएंगे।
बाबा ने कहा, माँ में कम याद करो और कोई तकलीफ नहीं देते, सिर्फ कहते हैं आत्माएं मुझे याद करो। मैंने तुम्हें पार्ट बजाने भेजा था, तुम्हें याद दिलाते अशरीरी आए थे। पहले पहले तुम देवता बन स्वर्ग में आए। भगवान जब सबका बाप है तो सबको स्वर्ग में आना चाहिए, परंतु सब धर्म तो आ नहीं सकते। चौरासी जन्म देवताओं ने लिए, उनको ही आना है। ये बातें तुम्हारे सिवाय और कोई जान ना सके। अच्छी बुद्धि वाले ही धारणा करेंगे। थोड़ा समय है, सिर्फ अपने को आत्मा समझो। बहुत थोड़ा समय है, अपने को आत्मा समझो। हम एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं। चौरासी जन्म पूरे हुए, अब ये अंतिम जन्म है। आत्मा सच्चा सोना बन जाएगी। सतयुग में सच्चा जेवर थे, अब सब झूठे हैं। फिर तुम ज्ञान चिता पर बैठे हो, गोरा बनते हो। श्वासोश्वास याद करेंगे तो वो अवस्था अंत में होगी। श्वासोश्वास बाबा याद रहे, वो अवस्था अंत में होगी। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार। पहली पॉइंट है, क्षीर सागर में जाने के लिए एक बाबा से सच्ची प्रीत रखनी है। एक की ही अव्यभिचारी याद में रहना है और सबको एक बाप की याद दिलानी है। विनाशी धन का नशा नहीं रखना, ज्ञान धन के नशे में स्थायी रहना है। पढ़ाई से ऊंच पद पाना है। वेरी स्पेशल वरदान, बाप की मदद द्वारा उमंग उत्साह और हल्केपन का, अथकपन का अनुभव करने वाले कर्म योगी भव। बाप की मदद द्वारा उमंग उत्साह और अथकपन का अनुभव करने वाले कर्म योगी भव। कर्म योगी बच्चों को कर्म में बाप का साथ होने के कारण एक्स्ट्रा मदद मिलती है। कोई भी काम भले कितना भी मुश्किल हो, बाप की मदद उमंग उत्साह, हिम्मत, अथकपन की शक्ति देने वाली है। कोई कार्य कितना भी मुश्किल हो, पर बाबा की मदद उमंग उत्साह, हिम्मत, अथकपन की शक्ति देने वाली है। जिस कार्य में उमंग उत्साह होता है वो सफल अवश्य होता है। बाप अपने हाथ से काम नहीं करते, पर मदद देने का काम ज़रूर करते हैं। तो आप और बाप ऐसी कर्म योगी स्थिति है तो कभी थकावट फील नहीं होगी। आप और बाप ऐसी कर्म योगी स्थिति है तो कभी भी थकावट फील नहीं होगी।
स्लोगन है, मेरे में ही आकर्षण होती है, इसलिए मेरे को तेरे में परिवर्तन कर दो। आज हम याद रखेंगे, बाप स्वयं मेरा मददगार है, मैं कर्म योगी आत्मा हूँ। हर कर्म करते स्वयं सर्वशक्तिवान मदद देने का कार्य करते हैं। मैंने उस मदद को दिल से महसूस किया है। निश्चय बुद्धि आत्माओं को मदद का अनुभव होता है। कर्म करते स्वयं करावनहार अपनी शक्तियों से मुझे चलाते हैं। महसूस करें, परमात्मा की शक्तियां पल पल मेरे साथ हैं। बाबा की मदद से मुझ में हिम्मत आती है, शक्ति आती है। शुक्रिया बाबा, आपने मुझे हिम्मत से, शक्ति से भरपूर किया है। मैं कर्म योगी आत्मा हूँ।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।